Hello friends and welcome back. आज हम पढ़ेंगे हमारा deep water, जो कि है लेसन नंबर थ्री, और इसके राइटर हैं William O Douglas. इस चैप्टर के अंदर जो राइटर है William O Douglas, वो हमें बताता है कैसे वो तैरना सीखता है। तो हमें चैप्टर का नाम तो पता ही है, इसका नाम है deep water. Deep water chapter का नाम है, और इसको लिखा किसने है? William O Douglas ने। तो कहानी शुरू इस प्रकार से होती है। इन दिस स्टोरी, इस कहानी में द राइटर, जो लेखक है, नरेट्स, बताता है, नरेट्स मतलब बताना, हाउ, कैसे, ही ओवरकम्स, कैसे वो काबू पाता है, his fear, अपने डर पर, ऑफ द वाटर, पानी के डर पर। द राइटर, जो लेखक है, बिगिंस, शुरू करता है, हिज स्टोरी, अपनी कहानी को, when he was three और फोर इयर्स ओल्ड, जब वो तीन या चार साल का होता है। वन डे, एक दिन की बात होती है, the writer father, the writer's father, जो लेखक के पिताजी होते हैं, the writer's father takes him to the California sea beach, उसको कैलिफोर्निया सी बीच ले जाते हैं। अमेरिका में एक जगह है कैलिफोर्निया, वहाँ पर समुद्र का एक तट होता है, बीच होता है, उसके पास उसके पिताजी ले जाते हैं। तो मान लेते हैं ये राइटर है और ये राइटर के पिताजी हैं, ये इसको कैलिफोर्निया सी बीच ले गए। तो होता क्या है आगे, द राइटर, जो लेखक होता है, क्लिंग्स टू हिज फादर, वो अपने पिताजी के पैरों से लिपटा होता है। बट अ स्ट्रॉन्ग वेव कम्स, लेकिन एक बड़ी सी लहर आती है, एंड नॉक्स हिम डाउन, और लेखक को गिरा देती है। एक बड़ी सी लेखक, जो लहर आती है और लेखक को गिरा देती है। The water sweeps over him, पानी लेखक के ऊपर से होता हुआ चला जाता है। The writer's heart fills with terror, लेखक का जो दिल होता है वो डर से भर जाता है। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, द राइटर डिसाइड्स, जब लेखक बड़ा होता है, लगभग ग्यारह साल के करीब का हो जाता है, तो लेखक फैसला करता है कि वो तैरना सीखेगा। तो आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद जब लेखक बड़ा हो जाता है, द राइटर डिसाइड्स, लेखक फैसला करता है टू लर्न टू स्विम, तैरना सीखने का। तो फैसला करता है कि मैं तैरना सीखूंगा। तो क्या करता है, when जब वो बड़ा होता है, when the writer becomes 10 और 11 ईयर्स ओल्ड, जब लेखक लगभग 10 या 11 साल का हो जाता है, ही joins a local swimming pool, वो एक अपने एरिया का स्विमिंग पूल ज्वाइन करता है, नेम्ड YMCA पूल, जिसका नाम होता है YMCA pool, young men's Christian association. तो ये पूल होता है, कंपनी का नाम होता है यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन, ये एक संस्था है, ठीक है। तो इस YMCA पूल नाम की एक जगह होती है, वहाँ पर एक पूल होता है YMCA पूल, उसको लेखक ज्वाइन कर लेता है। बट वन डे, लेकिन एक दिन की बात होती है जब लेखक पूल में जाता है तैरने के लिए, when the writer sits alone on the side of the pool, जब लेखक अकेला पूल के किनारे पे बैठा होता है क्योंकि कोई नहीं होता वहां पर, अ बिग बॉय कम्स, एक बड़ा सा लड़का आता है, and tosses the writer into the pool, और वो लेखक को उछाल के फेंक देता है, लेखक को उठाता है और फेंक देता है किसके अंदर, पानी के अंदर उठाकर। ही लूजेस हिज ब्रेथ, लेखक जो होता है अपनी सांस खो देता है पानी के अंदर, एंड गेट्स डिजी, और लेखक को चक्कर आने लगते हैं। तो जब लेखक पानी के अंदर जाता है तो उसको सांस खत्म हो जाती है और उसको चक्कर आने लग जाते हैं पानी के अंदर। तो ये बहुत बड़ी स्टोरी है, इसको आपको फुल पढ़ना पड़ेगा। हम लोग यहाँ पर summary पढ़ रहे हैं, शॉर्ट में पढ़ रहे हैं। लेखक क्या करता है, ही ट्राइज टू क्राई, वो चिल्लाने की कोशिश करता है, बट नो साउंड्स कम, लेकिन कोई भी आवाज़ बाहर नहीं आती है। He is taken out of the pool, लेखक को पानी के पूल से बाहर निकाला जाता है। The boy who throws the writer, लड़का जिसने लेखक को पानी के अंदर फेंका था, ही सेज, वो कहता है, ही वॉज जोकिंग, कि मैं तो मजाक कर रहा था, मैंने मतलब आपको सिर्फ मजाक में पानी के अंदर फेंका था, जबकि उसकी जान जाने वाली थी लेखक को, क्योंकि लेखक को तैरना नहीं आता था। तो क्या होता है, एक दिन लेखक अकेला पूल के किनारे बैठा होता है क्योंकि वो देखता है कोई तो है नहीं। तो जब वो वाई एम सी पूल में जाता है वहाँ पर कोई नहीं होता, तो लेखक साइड में बैठ जाता है। अब बैठ जाता है तभी एक बॉडी बिल्डर टाइप का लड़का आता है, वो लेखक को उठा के पानी में फेंक देता है, जबकि लेखक को तैरना नहीं आता। तो लेखक बताता है उसको मरने का एहसास हुआ पानी के अंदर, दो तीन बार उसने ऊपर आने की कोशिश करी पानी के अंदर से, लेकिन पूल में वो बाहर नहीं आ पाया। फिर थोड़ी देर बाद लेखक को बाहर निकाला गया। तो फिर लेखक को जब बाहर निकाला गया तो लेखक को जिसने लड़के ने फेंका था तो वो बताता है कि भाई मैं तो मजाक कर रहा था। फिर क्या होता है, कुछ समय बाद the writer goes to some famous water places. जब लेखक उस रात तो बच जाता है। फिर लेखक घर जाता है, दूसरा सो नहीं पाता, खाना नहीं खाता, चिल्लाता है, रोता है। फिर कुछ दिनों बाद जब उस वहाँ पूल में तैरना वो बंद कर देता है, फिर वो घर पे ही रहता है। फिर कुछ समय बाद the writer goes to some famous water sports, तो लेखक कुछ फेमस पानी की स्पोर्ट्स पर यानी प्लेसेस पर जाता है, स्पोर्ट्स पे जाता है, पानी के अच्छे अच्छे प्लेसेस पर। But his old fear comes back of water comes back, लेकिन लेखक का जो पुराना पानी का डर होता है ना, but his old fear of water comes back, लेकिन लेखक का पुराना पानी का डर जो होता है वो वापस आ जाता है। Then he decides to take an instructor, फिर उसके बाद लेखक फैसला करता है कि वो एक इंस्ट्रक्टर यानी टीचर रखेगा तैरना सीखने के लिए। जैसे देखो ये टीचर है और ये लेखक को तैरना सिखा रहा है। द इंस्ट्रक्टर यानी टीचर जो होता है टीचेस द राइटर, वो लेखक को सिखाता है हाउ टू स्विम, कि कैसे तैरते हैं। तो लेखक को सिखाता है कैसे तैरते हैं। तो लेखक क्या करता है, कुछ समय बाद एक टीचर को रखता है कि भाई मैं टीचर के पास जाऊंगा, टीचर मुझे तैरना सिखाएगा, उसका खुद का पूल है। तो टीचर को रखता है, टीचर उसको तैरना सिखाता है, कैसे एक्सेल करते हैं, सांस कैसे लेते हैं, सांस कैसे छोड़ते हैं स्विमिंग करते वक्त, ये सब उसको सिखाता है। धीरे धीरे लेखक को जो टीचर होता है उसका स्विमिंग सिखाने वाला, वो उसको परफेक्ट स्विमर बना देता है। फाइनली आखिरकार the writer becomes a perfect swimmer, आखिरकार जो लेखक होता है वो एक परफेक्ट स्विमर बन जाता है। The writer tries to swim alone in some lakes, rivers etcetera. फिर लेखक क्या करता है, कोशिश करता है कि अकेला ही कुछ नदियों में, कुछ झीलों में जाके वो अकेला तैरेगा। समटाइम्स कभी कभार his old fear comes back, कभी कभी उसका पुराना जो पानी का डर था वो वापस आ जाता है। But he he overcomes that fear, लेकिन जो लेखक होता है वो अपने डर पर काबू पा लेता है। तो इस प्रकार से लेखक बताता है, William O Douglas बताता है कैसे उसने तैरना सीखा। तो ये जो चैप्टर है वो बताता है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो आप कोशिश करेंगे तो आपके सामने बड़ी से बड़ी चुनौती भी ख़त्म हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। तो ये जो चैप्टर है ये हमने इसका summary पढ़ा है, तो आप लॉन्ग आंसर समझ लो जो आप एग्जाम में भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपसे बोला जाए इस चैप्टर की summary बनाओ सौ वर्ड्स में, डेढ़ सौ वर्ड्स में, इसका आंसर लिख के दिखाओ, इस कहानी को ब्रीफ में एक्सप्लेन करो, ब्रीफ में बताओ, तो ब्रीफ में आप इस पूरा हंड्रेड वर्ड्स में, वन फिफ्टी वर्ड्स में ये पूरी जो लाइंस मैंने आपको बताई है ये शॉर्ट में आप लिख सकते हैं। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इसके अंदर हमें बताया गया कि स्टूडेंट लाइफ में या किसी भी लाइफ में, इंसानी जीवन के अंदर आपको कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, अपनी असफलताओं के आगे कभी हार नहीं माननी चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए। तो कोशिश करते करते भी आप हमेशा धीरे धीरे भी बिट बाय बिट आप रेस जीत जाएंगे, आप हमेशा कामयाब होंगे अगर आप कोशिश करेंगे। तो असफलताओं से ही सफलता मिलती है। असफल होकर अपनी कमियों पर काम करो और धीरे धीरे करके सफल हो जाओ। तो ये चैप्टर हमारा ख़त्म हो गया, इसकी summary हमने पढ़ ली है। आपको और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। Thanks for watching. I hope you like the video. Please like and share. Thank you.